जो राम जी को नहीं भजता वो चारों वर्ण चमार है वो। राम को भजने वाला नीच।
हमने फिर भी कहा कि राम भद्राचार्य जल्दी स्वस्थ हों ताकि चमारों को, कहारों को, यादवों को, धोबी को, लघारों को गाली दे सके, क्योंकि स्वस्थ रहोगे तभी तो गाली दोगे और गाली दोगे तभी तो ये समाज जागेगा, इसलिए इनकी गाली देना जरूरी है। जब आपको पता है कि गोबर को ही नूर है, जब आपको पता गाय के मूत्र से हजारों तरह की बीमारियां खत्म हो जाती है, एक डॉक्टर तो गाय का गोबर खा के भी दिखा रहा, वो बीमार पड़ गया, एम्स में भर्ती हुआ था, पागल डॉक्टर, वो वहाँ का था, उत्तराखंड का, तो उस डॉक्टर ने तो गोबर खा के भी दिखाया था। बहुत सारे भक्त गोबर को खा के दिखाते हैं, गौमूत्र को पी के दिखाते हैं, उसमें नहा के दिखाते हैं। तो बाबा जी को गोबर में नहलाना चाहिए था, गोबर की दो चार जो है टिकिया बना करके उनको खिलानी चाहिए थी। बाबा जी को गायों के पैरों में लिटा करके गाय के पैरों से मसाज करानी चाहिए थी। बाबा जी का हाथ गाय के ऊपर फिरवाना चाहिए था, क्योंकि एक साध्वी गाय के शरीर पर हाथ फेर के बता रही थी कि इस तरह से कैंसर तक की बीमारी हो जाती है अगर अपोजिट साइड में गाय के बालों पर हाथ फेरते हैं तो। तो ये सारे जो प्रयोग बताए जाते हैं, प्रयोग ये खुद क्यों नहीं करते? अरे खुद तो तुम करके दिखाते नहीं, देश की जनता तो जानती है, क्योंकि वो बीमार पड़ती है तो वो अस्पताल जाती है, लेकिन तुम उसे अस्पताल जाने की बजाय ये बताते हो गाय का गाय का गोबर खाओ, गाय का मूत्र पियो। इस देश में सारा विज्ञान, सारा साइंस वेदों में भरा पड़ा, मंत्रों का जाप करो, इतनी बार मंत्रों का जाप करोगे तो बीमारी नहीं आएगी, हनुमान चालीसा पढ़ोगे तो भूत नहीं आएगा। तो ये जो तुम जा रहे उपयोग बताते हो, सारे फार्मूले बताते हो, अपने ऊपर लागू क्यों नहीं करते? तो कथा केवल बिजनेस का खेल है, ना कि वहां से किसी की बीमारी होती। अगर कथा सुनने से कोई बीमार नहीं होता, अगर कथा सुनने से बीमारी कटती होती तो खुद राम भद्राचार्य जो रात दिन कथा सुनाते मंदिर में रहते हैं, उसे अस्पताल जाना नहीं पड़ता। अगर कथा करने से, कथा करने वाला अगर भगवान के करीब होता, भगवान का एजेंट होता, भगवान से बात कर रहा होता, तो कथा करने वाला एकदम से भाग के अस्पताल में एडमिट नहीं होता, क्योंकि उसे पता है ये भगवान का जो मैंने झूठा भ्रम फैलाया गरीबों के लिए है, मैं तो जानता हूँ कि इसमें कुछ नहीं है, इसलिए वो सीधे अस्पताल जाता है। कथा करने से अगर जीवन सुधर रहा होता तो ये लोग अपने बच्ची बेटियों को आईआईटी और बड़े बड़े इंस्टीट्यूट में एडमिशन नहीं कराते। कथा सुनने से भला करने का गरीबों को कहते हैं कि कथा सुनाओ, चार बार कथाओं में आओ, लेकिन कभी ये ना कहते गरीबों से कि अपने बच्चों का, अपने बालकों का स्कूल में जाकर एडमिशन कराओ। तो अगर कथा सुनने से बीमारियां खत्म हो रही होती तो अपने बच्चों को डॉक्टरेट की डिग्री न दिला रहे होते। अगर कथा सुनने से जीवन की बीमारियां और जीवन की गरीबी दिलदरी कट रही होती तो अपने मंदिरों में, अपने मठों में और अपनी कथाओं में दान पेटियों का आयोजन न कर रहे होते। अमीश देवगन, जिसको गुल्लू के नाम से जाना जाता है, गुल्लू पत्रकार, वो अपने चैनल पर कहता है कि भाई भैया राम मंदिर जाओगे तो अस्पताल जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो भाई ये राम भद्राचार्य को अस्पताल क्यों लेके गए? अरे भाई इनको गौमूत्र पिलाते, इनको क्या कहते हैं, देश के अंदर जो तुमने बोला है कि राम मंदिर जाने से बीमार नहीं पड़ते, तो जो व्यक्ति रात दिन मंदिर के अंदर रह रहा है उसको फिर अस्पताल जाने की जरूरत कैसे पड़ गई? इसका मतलब देश की गरीब जनता को गुमराह कर रहे हो तुम। तुम्हें बीमारी पड़ेगी तो तुम अस्पताल जाओगे, लेकिन जब गरीब जनता अस्पताल की मांग करेगी तो तुम मंदिर का रास्ता दिखाओगे। दोहरा व्यवहार नहीं चलेगा। देखिए भगवान राम ने जो है ना सजा दी है, भगवान राम जो है इनसे बहुत रुष्ट हैं और अब और रुष्ट कर दिया इन्होंने अस्पताल जाकर, क्योंकि जो व्यक्ति रात दिन मंदिर में रहता है और कथा बांचता है, कथा पढ़ते पढ़ते लोगों को बताता है कि भाई तुम जो है दिन में आठ बार हनुमान चालीसा करो, तुम्हें कोई रोग नहीं होगा, तुम्हारे सारे रोग दूर भाग जाएँगे। तो हनुमान चालीसा नहीं करा गया इनसे? जो मंदिर जाकर बैठने वाला व्यक्ति अब बीमार पड़ते ही अस्पताल चले गए। जब देश की जनता राम मंदिर बनने के टाइम पर मांग कर रही थी, तेजस्वी yadav ने बयान दे दिया था कि देश की जनता को अस्पताल की ज़रूरत है और राम मंदिर की ज़रूरत नहीं है। मंदिरों से ज़्यादा अस्पतालों की ज़रूरत है, क्योंकि मंदिर तो पहले से देश के अंदर लाखों हैं और अस्पतालों की संख्या कम है, तो अस्पताल बढ़ने चाहिए। और रही बात राम भद्राचार्य की, राम भद्राचार्य को आप संत ना कहें, संत के नाम पर वो एक तरह के पैर से लेके सर तक राजनीतिक आदमी है। सिर्फ चोला उनका जो है संत का है, बाकी उनकी सारे काम, सारे बयान राजनीतिक बयान है। जो व्यक्ति ये कहता है कि शूद्र और ये अछूत जो हैं ये पैरों में रहने के लायक है, ये ऊपर नहीं उठ सकते, इनको सेवा ही करनी चाहिए। जो ये कहता है ब्राह्मणों के अंदर भी जो ये कहता है कि इतने इतने ब्राह्मणों का नाम लेकर के ये अछूत होते हैं, नीच होते हैं, इनको हम अपनी बेटियां दे नहीं सकते, इनकी बेटी ले लेते हैं। और बयान में अपने एक जगह कथा में ये भी कहते हैं कि भैया इस देश के अंदर क्षत्रिय जो हैं वो ब्राह्मणों से ब्राह्मणों से बच्चे पैदा हुए सारे, क्योंकि परशुराम जी ने जब एक सौ इक्कीस बार जो क्षत्रिय विहीन कर दी थी धरती, तो तब सारे क्षत्रिय मर चुके थे और सारी क्षत्राणियों को जब बच्चों की ज़रूरत पड़ी तो ब्राह्मणों की यहाँ पर काम आए। तो इस तरह के घटिया बयान देने वाले, पूरी कौम को बदनाम करने वाले और लोगों को पूरे एक वर्ग विशेष को गाली दे दे करके टारगेट करने वाला व्यक्ति धार्मिक नहीं हो सकता। चोला पहन लेने से धार्मिक नहीं हो जाता कोई। राम भद्राचार्य को दिखाई नहीं देता है, लेकिन वो कहते हैं मैंने इतनी पोथी लिख दी है, इतने सारे मैंने किताबें लिख दी हैं, इतने सारे मंत्र लिख दिए हैं, तो उन किसी भी एक मंत्र में आपने अपने इलाज की मंत्र नहीं लिखा, तो किस किस काम के रहे ये मंत्र, क्या काम आएंगे ये मंत्र? इन मंत्रों का एक जगह पे भी अगर आप बताएं कि किसी के आम जीवन में, गरीब के जीवन में, अमीर के जीवन में कहीं पर ये काम आने वाले हों, सिवाय ब्राह्मणों की दुकान चलाने के अलावा। अगर पुजारी की, पुरोहितों की दुकानें इन मंत्रों से चल रही तो वो सुरक्षित कर रहे हैं, लेकिन गरीब जनता का इलाज तो अस्पताल में होगा। और ये भी सिद्ध हो गया कि इन बाबाओं का भी इलाज जो अस्पताल में होगा। तो तुमने राम के नाम पर, कृष्ण के नाम पर, अपने देवी देवताओं के नाम पर सिर्फ दुकानें खोल रखी हैं, वहां से इलाज नहीं होता है।
लेकिन इन बाबाओं की कथा में लाखों लोग पहुंचते हैं, ये खुद अस्पताल में पहुंचते हैं, तो फिर भला किसका कर रहे हैं ये?
ये भला किसी का नहीं कर रहा, अपना भला कर रहे हैं। देखो जब ये बीमार पड़े तो आगरा ले गए, आगरा से जब इन्हें देहरादून ले गए तो हवाई जहाज से ले गए। वो हवाई जहाज कहाँ से आया? कथा पढ़ने से तो आया। कथा पढ़ेंगे, गरीब लोग सुनेंगे, दान देंगे और हवाई जहाज खरीदेंगे, हवाई जहाजों में जाएंगे, बड़े बड़े अस्पतालों में इलाज कराएंगे। गरीब जनता फिर मरती रहेगी भूखी, अस्पतालों की लाइन में लगी रहेगी और इलाज के दौरान जब पैसा नहीं होगा तो मर जाएगी। बीमारी की हालत में लोग यहाँ गरीब मर जाते हैं, लेकिन अमीर ऐसे ढोंगी बाबा, ऐसे कथावाचकों के पास में हवाई जहाज होते हैं, इनके लिए तो दुनिया भर का पैसा है। और ऊपर से मैं सबसे बड़ी बात यह है, जब ये कहते हैं हमारे वेदों में ज्ञान भरा पड़ा है, हमारे वेदों में साइंस भरी पड़ी है, ऐसी तक हमारे वेदों में साइंस है कि भगवान शिव ने उस समय पर सर्जरी कर दी थी, बच्चे का गला काट करके एक दूसरे बच्चे को दोबारा, अपने बच्चे को दोबारा जीवित कर दिया था सर जोड़ करके। जब वेदों में यहाँ तक कि इतने बड़े लेवल की टेक्नोलॉजी है, जहाँ अभी विज्ञान भी नहीं गया कि जानवर का सिर जो है किसी बच्चे के सर पर फिट कर दे, तो फिर उसमें से दो चार हल्के फुल्के मंत्र निकाल करके बाबा को ठीक नहीं कर सकते थे। लेकिन बाबा ठीक नहीं करे, बाबा को पता था ये मेरे मंत्र चक्कर में मुझे मार डालेंगे, इसलिए बाबा ने तुरंत कहा लेके चलो अस्पताल, और अस्पताल जाकर के वो अपना इलाज करा रहे हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि अब पाखंडवाद, अंधविश्वास हार रहा है, हताश हो रहा है, निराश हो रहा है और विज्ञान जीत रहा है। लोगों में तार्किकता बढ़ रही है, लोगों में सवाल करने की क्षमता बढ़ रही है। लोगों को पता चल गया कि ना तो पहले वेद पुराण ग्रंथ किसी जीवन में काम आने वाली चीज़ें थी, ना ही आज किसी के आम जीवन में सुधार करने या तरक्की करने के काम आ रही हैं। अगर ये किसी के काम आई हैं तो केवल इस देश का एक वर्ग है जिसका एंटीना चुटिया सर पे होती है, जो इस देश के अंदर एक वायरस की तरह फैला हुआ है, जो कहता है कि भैया इसकी पूजा करोगे तो ये मिलेगा, इसकी पूजा करोगे तो नौकरी मिलेगी, इसकी पूजा मंदिर जाओगे तो आपके घर का कलेश मिट जाएगा, जबकि इनके खुद के घरों में रोज कलेश होते हैं। ये कहते हैं कि हम तो तुम्हारे पूजनीय हैं और तुम्हारे पिता तुल्य हैं, लेकिन इनके खुद के बच्चे, खुद की बीवी इनको जो है सुबह शाम गाली दे के बोलते हैं। तो ये वो लोग हैं जिनके घर में कोई इज्जत नहीं होती, समाज में इज्जत मांगते हैं। ये वो पोंगे पंडे हैं जिनको जो है अपने तो इलाज कराने में कोई इनकी सक्षमता नहीं है, लेकिन दूसरों को इलाज करने और उनकी पर्ची खोलने का दावा करके अपने साथ बुलाते हैं। इस देश का वो वर्ग सवाल कर रहा है कि भाई तुम्हारे ही पत्रकार और तुम ही लोग ये कहते थे, हम ये नहीं अद किसी भी अंबेडकरवादी ने मजाक नहीं बनाया, लेकिन ये मजाक वाली बातें पहले तो खुद कहते हैं कि गाय के गोबर में बहुत बड़ा विज्ञान है, और जब हम ही कह देते हैं गाय के गोबर से अगर इलाज हो सकते हैं, कैंसर तक का इलाज तुम गाय के गोबर से कर लेते हो, छोटा सा इलाज क्यों नहीं कर रहे हो, करके दिखाओ, तो ये कहते हैं तुम मजाक उड़ा रहे हो। पहले तो ये मजाकिया और घटिया बातें खुद बोलते हैं।
गोबर को कोहिनूर बताया था एक मंत्री ने।
एक मंत्री गो, गोबर को कोहिनूर बता रहा और, और एक कह रहा है कि इसकी गैस से जो है पूरे जो ब्रह्मांड होता है ऑक्सीजन बनती है इसको जलाने से, गाय के गोबर से। तो इस तरह के बयान आप लोग खुद देते हैं। बस हम लोग क्या है उनसे ये पूछ लेते हैं अगर ऐसा है तो करके दिखा दो, अगर ऐसा है तो फिर तुम भागते क्यों, इनके इनके ऊपर विश्वास करो ना, तुम ही तो अपनी बात बोल रहे हो, तुम ही उस पर विश्वास नहीं कर रहे हो। तो बस हम लोग तर्क तार्किक सवाल कर लेते हैं, इसी बात को ये चिढ़ जाते हैं कि मजाक कर रहे हैं, हमारी मजाक उड़ा रहे हैं, रामभद्राचार्य की मजाक उड़ा रहे हैं। अरे नहीं, रामभद्राचार्य को हमने खुद शुभकामनाएं दी, रामभद्राचार्य जल्दी स्वस्थ होकर के अस्पताल से घर लौटे, हम तो चाहते हैं वो वो ठीक रहे। अगर देखिए हमारी महानता देखिए, वो हमें गाली देते हैं, वो हमें नीच बताते हैं, वो हमें अछूत बताते हैं, वो हमें गलीच बताते हैं, मलेच्छ बताते हैं। ऐसे ही रामदेव, रामदेव बताता मैंने सारा जो है योगा में सारी बीमारियां मैंने काट दी। रामदेव बताता है कि मैंने, और योगा भी कौन सा, वो कॉपी करके बुद्धा की सारी जो है कलाएं छीन ली, चोरी कर ली और अपना नाम उस पर कॉपीराइट कर लिया, उधर उसने पतंजलि बना दी। तो ये सारी दवाइयाँ बेच करके उसके खुद जो है पैटर्न जो है चोरी करे हुए निकले, उस पर खुद अभी केस चल रहा है, कई करोड़ का मानहानि का केस लगा हुआ है, और जो फर्जी दवाइयाँ बनाई हैं उन दवाइयों का केस चल रहा है।
तो इस तरह के लोग जब बीमार पड़ते हैं तो भागकर एकदम से एम्स में इलाज कराने जाते हैं। इस देश के जो टॉप मोस्ट हॉस्पिटल हैं उनमें इलाज कराते हैं, अपनी दवाइयों पे खुद भरोसा नहीं करते, जो फॉर्मूले जनता को बताते हैं उन फॉर्मूलों को खुद पे प्रैक्टिकल नहीं करते।
रामदेव के चेले खुद अस्पताल में भर्ती हुए थे बालकृष्ण।
और हाँ, रामदेव के चेले बालकृष्ण खुद अस्पताल में एम्स में भर्ती हुए थे, उससे कुछ दिन पहले बयान दे रहे थे एक तरह की भी बीमारी आपके शरीर में नहीं एंट्री करेगी अगर आप हमारी बनाई हुई पतंजलि का इस्तेमाल करेंगे तो। तो क्या तुम अपनी बनाई हुई पतंजलि, अपनी बनाई हुई दवाइयाँ, अपने बनाए हुए फार्मूलों का इस्तेमाल खुद नहीं करते? क्योंकि तुम्हें पता है कि इन इनमें कोई फॉर्मूले में जान नहीं है। ये तो गरीब जनता को मिसगाइड करना, गरीब जनता को अपने मुद्दों से भटकाना है।